अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगियों में खुश होंगे। ये आदमी जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, ये दुनिया की हर चीज़ को बैलेंस कर सकता है, यानी एक तवाज़न में खड़ा कर सकता है। फिर चाहे वो चीज़ पत्थर हो, कुर्सी हो, वॉशिंग मशीन हो, मोटर बाइक हो या फिर लोग हों। ये ऐसा क्यों कर रहा है, इसके पीछे की ट्रिक क्या है, मतलब किस तरह इतनी बड़ी मोटर बाइक को एक छोटे से पत्थर के ऊपर प्रॉपर बैलेंस के साथ खड़ा किया जा सकता है। इन सब के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। जी तो इस आदमी का नाम है rocky byun, जो कि korea से ताल्लुक़ रखता है और दुनिया की हर चीज़ को बैलेंस करने का अनोखा फ़न रखता है। चीज़ों को बैलेंस करने का शौक़ पिछले आठ साल से कर रहा है। rocky byun का कहना है कि शादी के आठ साल के बाद जब बीवी से अलहदगी हो गई तो अपने टूटे हुए दिल को बहलाने के लिए इसने कई मुकामात का रुख किया, लंबे सफ़र इख्तियार किए, एडवेंचर्स किए, लेकिन अफसुर्दगी ने पीछा नहीं छोड़ा। एक दिन जब वो एक नदी के किनारे बैठा था तो कुछ वक्त गुजारने के लिए इसने कुछ पत्थर उठाए और उन्हें इस तरतीब से तह दर तह जोड़ा कि वो एक औरत के स्ट्रक्चर की शक्ल इख्तियार कर गए। नो डाउट वो एक आर्ट का पीस था और rocky byun को उसमें काफ़ी दिलचस्पी और खुशी महसूस हुई। उसके बाद रॉकी की ज़िंदगी का मकसद बन गया, वो हर चीज़ को बैलेंस करने लग गया। वो जहाँ भी जाता चीज़ों को जोड़कर अपनी बैलेंस करने का आर्ट का फ़न बखेरता। Practice makes a man perfect, ये तो आपने सुना ही होगा। तो फिर बस रॉकी भी छोटे छोटे पत्थरों को बैलेंस करते करते बड़ी बड़ी चीज़ों को बैलेंस करने का फ़न सीख गया और फिर मोटर बाइक, मशीन, इवन के लोगों को भी बैलेंस करना शुरू कर दिया। वो इम्पॉसिबल काम जिसे शायद ही कोई कर सके। और सबसे दिलचस्प बात ये कि जब रॉकी से पूछा गया ये कैसा जादू है, वो ये सब कैसे कर लेता है, तो उसने कहा ये जादू नहीं, ये एक साइंस है। आपको सिर्फ सेंटर ऑफ ग्रेविटी को समझने की ज़रूरत है, जिससे आप हर चीज़ को बैलेंस कर सकते हैं। और अब इसी की वजह से रॉकी सिर्फ korea में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में सबसे फेमस balancing artist के नाम से मशहूर है। और अब टीवी शोज, सोशल मीडिया, हर जगह पर लोग रॉकी की इस आर्ट को शौक से देखते और एडमायर करते हैं। और वो चीज़ों को बैलेंस पैसा या शोहरत के लिए नहीं करता, बल्कि ऐसा करता है क्योंकि ये चीज़ उसकी हॉबी बन चुकी है और इसे ये सब करना पसंद है। तो दोस्तों, रॉकी की इस कहानी से हमें सबक मिलता है कि जब आप किसी काम को अपना शौक बना लेते हैं तो आपके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं रहता। इस तरह की इंफॉर्मेटिव और अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो like and comment and share करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।